नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। आज का जो मेरा वीडियो का टॉपिक है, कबूतरों के छोटे बच्चों की परवरिश कैसे करें, छोटे बच्चों को डाइट में क्या देना चाहिए। जिन लोगों ने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, प्लीज़ जाकर के सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपने पेट्स जैसे पक्षी, कबूतर या कछुओं के उपचार की वीडियो दवाई के नाम के साथ यदि आप देखना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या कमेंट सेक्शन में दिए गए लिंक पर जाकर क्लिक कीजिए और चैनल की मेंबरशिप ज्वाइन कीजिए। किन किन परिस्थितियों में हमें छोटे बच्चों को सेल्फ फीड कराना पड़ता है? देखिए, कई बार हमारे साथ ऐसी सिचुएशन आती है कि पेरेंट्स जो है बच्चे को खाना रिजेक्ट कर देते हैं, उसको एक्सेप्ट नहीं करते हैं। ऐसी कंडीशन में हमारे पास केवल एक ही विकल्प होता है कि हम बच्चे को पेरेंट्स के नीचे से हटाकर उसको सेल्फ फीड पे ले आएँ, यानी बच्चे को खुद से खाना खिला करके पाले, ताकि आज खाने के साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना है कि बच्चे को ऐसा खाना दें जिसकी न्यूट्रिशन वैल्यू उसके पेरेंट्स जो फूड खिलाते हैं उसके इक्विवेलेंट हो, बच्चे में किसी प्रकार की कोई न्यूट्रिशन वैल्यू ना हो। आप जो बच्चे को खाना खिला रहे हो वो इस तरह का हो कि आपका बच्चा उसको डाइजेस्ट कर सके, क्योंकि जो छोटा बच्चा होता है, डे ओल्ड भी होता है, आपको पता है कि उसकी इम्यूनिटी उसने बिल्कुल ज़ीरो होती है। अगर हम कोई कोई ऐसी चीज़ दे देंगे, हैवी दे देंगे, वो डाइजेस्ट नहीं कर पाएगा, या कई बार कुछ ऐसी चीज़ देंगे उसके क्रॉप में जाकर के स्टॉप हो जाएगी, वो उसको डाइजेस्ट ही नहीं कर पाएगा। इसलिए बच्चे की एज के हिसाब से फूड का चयन करना है, फूड कितनी क्वांटिटी में देना है, कितने इंटरवल्स पे देना है, ये भी बहुत ज़्यादा मैटर करता है कि बच्चों को खाना देने का सही तरीका क्या है। बच्चों को अच्छा खाना खिलाने के साथ साथ छोटे बच्चे में जो हमें सबसे ध्यान रखना है कि जिस बच्चे को हमने पेरेंट्स से अलग कर लिया है, पेरेंट्स ने उसकी केयर नहीं करी थी, हम उसको सेल्फ फीड पे ले आए हैं। हमारा जो सबसे ध्यान रखना उसके खाने के साथ साथ उसका बेडिंग मटेरियल भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि आपने बच्चे को खाना खिलाने के बाद जिस प्लेस पर रखना वो नीचे से बेडिंग मटेरियल होता है उसका कंफर्टेबल होना चाहिए, क्योंकि अगर आपका बेडिंग मटेरियल प्रॉपर नहीं होगा तो आपका बच्चा, मान के चलिए बच्चों में जो सबसे ज़्यादा है लेग की डिफॉर्मिटीज़ देखने को मिलती है। छोटा बच्चा बिना पेरेंट्स के पलता है तो ऑटोमेटिकली बेडिंग मटेरियल सही नहीं होगा तो उसके बैलेंस नहीं बनेगा, बच्चे का बॉडी का बैलेंस नहीं बनेगा, बच्चे के पैर आड़े तिरछे हो सकते हैं, लेफ्ट राइट फैल सकते हैं, बर्ड्स के दोनों तरफ पैर फैल जाते हैं। तो ऐसी केसेस में यदि आपका उसका छोटे बच्चे का बेडिंग मटेरियल का आप ध्यान रखोगे और उसकी डाइट का ध्यान रखोगे तो जो लेग से रिलेटेड जो डिफॉर्मिटीज़ होती है आप अपने बच्चों के अंदर क्योर कर सकते हो, या बच्चे में इस तरह की कोई डिफॉर्मिटीज़ नहीं होगी। बेडिंग मटेरियल को ठीक करके प्रॉपर उसको हेल्दी डाइट दे करके आप इस चीज़ को आप क्योर कर सकते हैं, या समय रहते आप अपने बच्चे को ये जो बीमारी, इस तरह की जो कॉम्प्लिकेशंस आती है, आप उनको उससे बचा सकते हैं। दूसरा, एक छोटे बच्चे में खाने के साथ साथ और जो चीज़ जो दूसरी ध्यान रखने वाले होते हैं, देखिए छोटे बच्चे में जब हम सेल्फ फीड पे लेते हैं, आपको पता है कि छोटा बच्चा अपने आप से खाना नहीं खाता है। खाना तो आप उसको फोर्सफुली देख रहे हो, लेकिन इतना छोटा बच्चा पानी भी नहीं पी पाता अपने आप से। इसलिए ये हमारी जिम्मेवारी होती है कि जो बच्चे सेल्फ फीड पे होते हैं, आपको पता है कि सेल्फ फीड देने के बाद बच्चे को, आ, क्योंकि वो जो सेल्फ फीड होता है अंदर से बॉडी का पानी ज़्यादा सोखता है, इसलिए बच्चे की वाटर रिक्वायरमेंट या डिहाइड्रेशन होने के चांसेस होते हैं और बच्चे को वाटर इंटेक ज़्यादा देना होता है। ऐसे में है जो छोटे बच्चे सेल्फ फीड पे होते हैं, कबूतरों के स्पेशली जो उनको ऊपर से ओवर फीड कराने, उनको हमें सीरिंज या ड्रॉपर की सहायता से पानी ज़रूर पिलाना होगा, क्योंकि वाटर कंटेंट छोटे बच्चे की स्किन में शाइनिंग के लिए और बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स के फंक्शन के लिए पानी बहुत ज़रूरी होता है। क्योंकि यदि छोटे बच्चे में डिहाइड्रेशन हो गया, यदि फ्लूइड का इम्बैलेंस हो गया, आप केवल खाने की तरफ ध्यान दोगे, पानी की तरफ ध्यान नहीं दोगे, उसकी बॉडी में जो इलेक्ट्रोलाइट्स का कंटेंट है डिसबैलेंस होने की वजह से आपका बर्ड जो है डिहाइड्रेशन में चला जाएगा और आप समझ भी नहीं पाओगे कि कब आपका बर्ड अचानक से शरीर में पानी की कमी जैसी अचानक होगी, बिना कोई सिम्टम दिए अचानक से उसकी डेथ हो सकती है। इसलिए ओवरफीड के ओवर फीडिंग के साथ साथ सेल्फ फीड के साथ साथ बच्चे को जब हम कराते हैं उसके साथ पानी का जो मात्रा है कितनी पिलानी है उसको जरूर ध्यान रखें। छोटे बच्चे को कितने इंटरवल पे खाना खिलाना ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। अक्सर नेचर के अंदर आपने देखा होगा पेरेंट्स खाने की तलाश में जाते हैं, जैसे ही खाना मिलता है ला करके खिलाते रहते हैं, क्योंकि खाने का जो सोर्स होता है वो काफ़ी दूर होता है, इसलिए को आने में भी टाइम लगता है। इसलिए पूरा दिन हमें लगता है कि उसके पेरेंट्स उसको सारा दिन फीड ही कराते रहते हैं, जबकि हमारे पास सेल्फ फीड है, हमारे पास रेडीमेड फूड अवेलेबल है। ऐसे में हमें जो है बर्ड्स को स्मॉल क्वांटिटी में, देखिए छोटे बच्चे की जो चोंच का साइज होता है बहुत ज़्यादा मैटर करता है। चोंच बहुत ही नाजुक होती है, यदि हम उसको ज़रा सा लापरवाही से हैंडल करेंगे तो उसको पकड़ते वक्त उसकी चोंच भी टूट सकती है। दूसरा, उसको सीरिंज या ड्रॉपर का साइज आपने कैसा रखना है ताकि बच्चे को एक एक करके ड्रॉप आप देंगे तो उसकी चोंच में कोई नुकसान ना पहुंचे और जो फूड है वो डायरेक्ट सीधा बच्चे के क्रॉप के अंदर जाए। बच्चे को खाने में जो सबसे ज़्यादा देना चाहिए, बच्चे का आपने देखा होगा एक हैंड फीडिंग फार्मूला सबसे बेस्ट होता है। वैसे जैसे ए नाइनटीन हो गया या पेट्स लाइफ का हैंड फीडिंग फार्मूला, ये दो रेडीमेड प्रिपरेशन है जो मार्केट के अंदर अवेलेबल है। यदि आपके पास जैसे ब्रीडिंग का स्टॉक है अवेलेबल तो आपके पास ये चीज़ें हमेशा स्टॉक के अंदर होनी चाहिए, क्योंकि इन चीज़ों की ज़रूरत कभी भी पड़ सकती है। इसके अलावा सपोज़ कीजिए यदि आपके पास ये सब चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं, तब भी हम छोटे बच्चे को कुछ घर में ऐसी चीज़ें हैं जिनके द्वारा हम छोटे बच्चे का पेट भर सकते हैं। जब तक कि ये आप इनका ऑर्डर करेंगे उसको आने में समय लगेगा, तब तक आप छोटे बच्चे को कैसे कर सकते हैं। चने की दाल हम सबके घरों में अवेलेबल है। चने की दाल को पानी में भिगो दीजिए या उसको बॉयल कर लीजिए। बॉयल करके जब दाल बिल्कुल बारीक हो जाती है उसको पीस लीजिए, उसका पेस्ट बना करके उसमें पानी ऐड करके उसमें नियोपेप्टिन्स की दो तीन ड्रॉप जरूर डालिए। नियोपेप्टिन्स का क्या रोल होता है, आप जो भी उसको खाना खिला रहे हो उसको डाइजेशन करने में हेल्प करेगा, क्योंकि छोटे बच्चे की इम्यूनिटी वीक होती है, कोई भी चीज़ कोई यदि हार्ड होती है तो उसको डाइजेशन में हेल्प होती है, और नियोपेप्टिन आपकी क्या मदद करेगा कि उसको डाइजेस्ट करने में हेल्प करेगा। इसलिए चने की दाल हो या और कोई भी दाल की प्रिपरेशन हो, आपने जो बॉयल करके रखी है उसमें खा, खाना खिलाने से पहले उसमें दो तीन ड्रॉप्स नियोपेप्टिन के ऐड कीजिए, फिर आप अपने छोटे बच्चे को फीड करें, जितना आप खिलाएंगे वो उतना ही डाइजेस्ट कर लेगा। चने की दाल के अलावा आप क्या दे सकते हो, साबुत मूंग होते हैं, साबुत मूंग को भी आप पानी में भिगो करके रख दीजिए, सुबह उसको हल्का सा बॉयल या स्टीम करके बना करके सॉफ्ट करके आप बच्चे को पेस्ट बना करके थोड़ा थोड़ा बच्चे को दीजिए, क्योंकि आपको पता है जितनी भी दालें होती है सब प्रोटीन का सोर्स होती है। और छोटे बच्चे को क्या होता है, प्रोटीन ही ज़्यादा चाहिए होता है, उसको दाल का पानी देंगे, थोड़ा सा दाल भी साथ में खिलाएंगे, क्योंकि छोटे बच्चे का जो हैंड फीडिंग का सेरेलेक का प्रिपरेशन आप देखेंगे, आप उसके पैकिंग पे आप पढ़ेंगे तो उसमें देखेंगे उसमें प्रोटीन कंटेंट ही 40 टू 45 परसेंट होता है जिसका जो फीड होता है। इसलिए दालों में प्रोटीन का जो सोर्स होता है सबसे अच्छा होता है, इसलिए बच्चे में प्रोटीन देने से आपके जो छोटे बच्चे हैं उसकी ग्रोथ भी काफ़ी अच्छी होगी। बच्चे की इम्यूनिटी लेस होती है, इसलिए हमें कोशिश करना चाहिए बच्चे को ऊपर से भी ऐसी कुछ चीज़ें खिलानी चाहिए जैसे कैल्शियम, विटामिन्स और मिनरल्स, ताकि हम बच्चे की इंटरनल इम्यूनिटी को भी बूस्टअप कर सकें, उससे बीमारियों से लड़ने की शक्ति उसके अंदर से डेवलप कर सके। इसमें आप दो ड्रॉप कैल्शियम के मिला सकते हो, दो लीव फिफ्टी टू के ड्रॉप ऐड कर सकते हो और एक ड्रॉप आप सेलपेट की पीने के पानी में मिक्स करके आप बच्चे को दे सकते हो। ये सब जो चीज़ें हैं छोटे बच्चे के लिए इसलिए ज़रूरी है कि खाने के साथ साथ हम उसकी दूसरी चीज़ों का भी बैलेंस रखें, ताकि आपका बच्चा खाने के साथ साथ और जो दूसरी बीमारी से लड़ने की जो शक्ति उसको फाइट मिलेगी वो सब इन चीज़ों से मिलेगी, क्योंकि अकेले खाने से काम नहीं चलेगा, हमने उसकी अंदरूनी मजबूती भी देनी है बीमारियों से लड़ने के लिए भी। इसलिए इन चीज़ों का भी डाइट के साथ साथ ये चीज़ें भी उसकी डाइट में ऐड कीजिए। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको बताया कि छोटे बच्चे को खाना किस तरीके से खिलाना है, किस इंटरवल पे खिलाना है और खाने के साथ साथ आपने कौन कौन सी चीज़ें ऐड करके देनी है। उम्मीद करता हूं कि आपका मेरे खाने से रिलेटेड जो वीडियो है काफ़ी पसंद आएगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।